अगर आप वास्तविकता में सफलता प्राप्त करना चाहते हो तो एक बात बहुत जरूरी याद रखना, समय सीमा पर काम खत्म करना ही काफी नहीं होता, समय सीमा से पहले काम खत्म करने की अपेक्षा होनी चाहिए, तभी आप अपने लिए समय निकाल करके और अपने लिए कुछ बड़ा कर सकते हो। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के इस बेहद खास कार्यक्रम में। तुला राशि वालों के लिए आज की वीडियो बहुत जबरदस्त होने वाली है, बहुत पॉजिटिव होने वाली है और ये वीडियो जान करके आपके अंदर एक अद्भुत क्षमता, एक अद्भुत ताकत प्रवेश कर जाएगी। ये बात वास्तविक मैं समझा देता हूं आपको। बिना देरी के आज के इस मुख्य प्रयोजन को समझाते हैं कि क्यों आज की वीडियो आपके लिए बेहद खास है। मित्रों, दरअसल हो कुछ इस तरह से रहा है कि 16 अगस्त को सूर्यदेव आ रहे हैं सिंह राशि में, और सिंह राशि में यानी कि आपके लिए लाभ स्थान पर सूर्य का आना ये हर प्रकार से ही पॉजिटिव है, हर प्रकार से लाभकारी है। बस जानना है तो केवल इसके बारे में कि सूर्यदेव यहाँ पर क्या करा रहे हैं, क्या करा सकते हैं और आपके लिए क्या लाभ सूर्य नारायण लेकर के आ रहे हैं। मित्रों, ऐसे कई तुला राशि के जातक हैं वर्तमान में भी जो नौकरी, जो करियर, दाम्पत्य जीवन, विभिन्न प्रकार की परेशानियों से जूझ रहे हैं। उनकी कुंडली के अंदर ग्रहों की विविध विविध स्थिति उनको परेशान करती है, ग्रह दोष परेशान करते हैं और पापी ग्रहों की दशा अंतर्दशा में उनको ज्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। ये कार्यक्रम जो होता है ये चंद्र राशि पर आधारित होता है। इसको हम एक मूल्यांकन के तौर पर, एक आकलन के तौर पर जान सकते हैं, परंतु सटीकता से आकलन के लिए तो आपकी कुंडली का विश्लेषण ही करना आवश्यक होता है। तो मित्रों, आप समझ गए होंगे, ये कार्यक्रम चंद्र राशि के आधार पर आपको देखना है और अगर आपकी चंद्र राशि नहीं है तो आपकी जो भी प्रचलित नाम राशि है उसके आधार पर आप इस कार्यक्रम को देख सकते हो। नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो की हम शुरुआत करते हैं और इस वीडियो की समझने के लिए आप बराबर में आपकी राशि का जो चार्ट है वहां सूर्यदेव की स्थिति देख करके आपको बस समझते चले जाना है। और मित्रों, ये कार्यक्रम वास्तविकता में बेहद खास होने वाला है। वीडियो थोड़ी लंबी होगी परंतु आपको बहुत अच्छी जानकारी इसमें मिलने वाली है। तो समस्त तुला राशि के जातकों, सूर्यदेव इनकी महत्ता ना हमारे जीवन के अंदर बहुत ज्यादा है। सूर्य अगर किसी की कुंडली के अंदर अच्छे हों तो उसको कितनी सफलता मिल सकती है आप उसका आकलन नहीं लगा सकते। और अगर सूर्य खराब हो जाए तो जीवन के अंदर कितनी परेशानियां आ जाती हैं। व्यक्ति अपने पूरे जीवन, पूरा जीवन काल अपने आप परेशानियों के अंदर निकाल देता है अगर कुंडली में कहीं पर भी सूर्य खराब हो जाए। सूर्य नारायण ज्योतिष शास्त्र में सरकार का नेतृत्व करते हैं, कॉन्फिडेंस लेवल का, आत्मसम्मान का, हमारे स्वास्थ्य का। सूर्यदेव आरोग्यता के साथ साथ मान सम्मान, हमें कौन सी पद प्रतिष्ठा मिलेगी, हमें कितना कॉन्फिडेंस होगा, हमें कितने ज्यादा कार्य के लिए आ, हमें किसी भी प्रकार के लेवल पर चुना जाएगा और हमें कितने प्रकार की ये संसाधन मिलेंगे लोगों की सेवा करने के लिए।
ये सब सूर्य महाराज की कृपा से मिलता है। गुरु और कितना हमें बड़ों का मान सम्मान करने का मौका मिलेगा और कितना ही उनका हमें साथ मिलेगा, ताकि हमारा मार्गदर्शन भी अच्छा कर सके। और साथ ही सूर्यदेव प्रशासनिक अधिकारी भी बनाते हैं, प्रशासन से भी लाभ कराते हैं। कई बार हमारे साथ में कोई ऐसी घटना घट जाती है जहां हमें प्रशासन से दंड मिलने की अपेक्षा होती है, पर अपोजिट हो जाता है, हमें प्रशासन से रिलीफ मिल जाता है, हमें प्रशासन से कुछ ना कुछ आराम मिल जाता है। कई बार तो आपने देखा होगा कि लोग बाइक पर जा रहे हैं, बाइक पर जाकर के पुलिस उनको रोक लेती है, पर अधिकांश कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनको वहां से थोड़ा बचाव मिल जाता है। वे लोग कमेंट कर सकते हैं ऐसा किन लोगों के साथ में हुआ है। तो ऐसे में भी कहीं ना कहीं सूर्यदेव आपका साथ दे देते हैं और आप ऐसी गतिविधियों में बच जाते हैं। यहाँ सूर्यदेव केवल इतना ही नहीं, जो लोग राजनीतिक पद पर हैं, राजनीतिक क्षेत्रों में लाभ लेना चाहते हैं, उन लोगों के लिए भी सूर्यदेव का उत्तम होना बहुत ज्यादा आवश्यक है। मित्रों, हम चर्चा करते हैं कि सूर्यदेव अगर कुंडली में अच्छे हों तो कैसे लक्षण हमको देख सकते हैं, कैसे आप पता कर सकते हो कि आपके सूर्यदेव अच्छे चल रहे हैं। अगर सूर्य अच्छा होगा ना तो कभी भी आपको जल्दी से स्वास्थ्य खराब नहीं होगा। कोई भयंकर ही महामारी पैदा हो गई, कोई भयंकर ही दिक्कत हो गई तो ही शायद आप उसकी चपेट में आओ। और कई बार तो अगर सूर्य बहुत ज्यादा स्ट्रांग है तो उसमें भी, जैसे कोरोना के टाइम पर भी जो लोग जिनको स्वास्थ्य में बिल्कुल भी टच नहीं करके गया कोरोना, और वे लोग कमेंट जरूर करें करिए कि आप, आप पता लग जाएगा आप में से कौन लोग ऐसे हैं। और कोई भी बड़ी महामारी चली, कोई बड़ी ऐसी बहुत ज्यादा कोई खराब बीमारी चली, उसकी चपेट में नहीं आए और साथ ही स्वास्थ्य बहुत ही थोड़ा बहुत गड़बड़ाया, तो वहां सूर्यदेव आपके उत्तम हो सकते हैं। सूर्यदेव अच्छे होंगे तो आप किसी भी परिस्थिति के अंदर हो, आपका कॉन्फिडेंस कभी भी डाउन नहीं होगा, मोरल कभी भी डाउन नहीं होगा। आपके साथ में आपके बराबर के लोग सब कहेंगे अरे बहुत, हम तो बहुत आफत में आ गए, और आप कहोगे अरे नहीं, चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, सब देख लिया जाएगा। तो ये सूर्य के अच्छे होने के लक्षण है। सूर्य अच्छा होता है ना तो हमें मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा, आप अगर अनचक्के से भी कोई कार्य कर दोगे ना, उसमें भी लोग करेंगे अरे वाह क्या सटीक कार्य करा आपने, तो बहुत प्रिपरेशन करी होगी इस कार्य के लिए, जबकि आप सोचोगे अरे ये काम तो मेरे से एक्सीडेंटली हो गया। तो यानी कि सूर्यदेव ये सब कुछ करवाते चले जाते हैं। ऐसे व्यक्ति की नेतृत्व क्षमता बहुत अच्छी होती है, वो जानता है कि दो, दस, बीस, पचास, सौ लोगों से कैसे काम कराना है, उनको क्या चाहिए, उनसे कैसे काम लेना है। और इसीलिए सूर्य से अच्छे संबंधित जो व्यक्ति हैं वो बड़े ठेकेदार भी बन जाते हैं। सूर्य के जो अच्छे व्यक्ति होते हैं वो करियर में अपार सफलता प्राप्त करते हैं और वहीं उनको पद प्रतिष्ठा भी मिलती है, खूब मान सम्मान मिलती है। ऐसे व्यक्ति की सकारात्मक ऊर्जा होती है और वो पॉजिटिव सोचता है, जब भी सोचेगा पॉजिटिव सोचेगा। अगर उसका थोड़ा बहुत नुकसान हो भी जाता है ना तो वो ज्यादातर नुकसान की तरफ इतना नहीं सोचता, वो मिलने वाली ग्रोथ की तरफ सोचता है। ये होता है मित्रों अच्छे सूर्य के लक्षण। और हमेशा उसको पिता का, गुरु का, अपने बड़े जनों का, अगर वो नौकरी पे तो वहां पे अधिकारी वर्गों से हमेशा उनसे सपोर्ट बना रहता है। सूर्य के अच्छे होने से हमें जीवन में सहयोग की प्राप्ति होती रहती है और कभी भी हमारा जीवन में अस्थिरता नहीं रहती, जीवन में स्थिरता बन करके चलती है। व्यक्ति लंबे लंबे समय तक एक जॉब को करता है और लंबे टाइम तक करता है, उसके बाद जब छोड़ता है दूसरी कंपनी को या दूसरी जॉब को पकड़ता है तो वहां पर उसको बहुत अच्छा धन, बहुत अच्छा पैकेज मिलता है। ये सूर्य के अच्छे होने के लक्षण होते हैं और उसकी प्रोग्रेस खूब होती है, उसका खूब प्रमोशन होता है और अपने जीवन में वो एक बड़े पद, एक छोटे पद से शुरू करता है और एक बड़े पद पर जाकर के वासीन होता है। ये होते हैं मित्रों सूर्य के अच्छे होने के लक्षण। पर वहीं अगर सूर्य खराब हो जाए तो जीवन अस्त व्यस्त हो सकता है। जैसे कि सूर्य के खराब होने से हमें सबसे पहले हमारा स्वास्थ्य वीक हो जाएगा, चेहरे की जो कांति है वो कांति क्षीण हो जाएगी, चेहरा बिल्कुल ऐसा हो जाएगा कि उस पर रौनक खत्म हो जाएगी। सूर्य के खराब होने से हमें आत्मविश्वास, हमें हर समय डर लगेगा। हम जिन कामों को बहुत लंबे समय से भी जानते हैं ना, बहुत लंबे समय से कर भी रहे हैं, उन कामों में जिनमें कि हमें गलती की कोई गुंजाइश नहीं है, उन कामों में भी हमें गलती हो जाएगी और हम सोचेंगे कि भैया ये काम मैं इतने समय से करता था, उसमें भी गलती हो गई। ये आत्मविश्वास, कॉन्फिडेंस लेवल, मान सम्मान डाउन होता चला जाता है, नेतृत्व क्षमता खराब हो जाती है। सूर्य के खराब होने से करियर में बार बार बाधा जाती है, नौकरियां छूटती चली जाती हैं, अधिकारियों से बिगड़ने लग जाती है। हमारे जितने भी हेड ऑफ द डिपार्टमेंट है उनसे हमारी कहीं भी बिल्कुल भी नहीं बनती, उन्हें हमारा काम पसंद नहीं आता, हमारा बोलचाल पसंद नहीं आता और ना चाहने के बाद भी समाज से हमारी दूरियां बढ़ जाती हैं, समाज में हमारे प्रति नेगेटिव सोच फैल जाती है और ऐसे में नकारात्मक ऊर्जा, नकारात्मक सोच व्यक्ति को जब भी वो कुछ कार्य करने के लिए बैठेगा तो लाभ लेने से पहले हानि के बारे में सोचने लग जाएगा और हानि सोच करके इतना डर जाएगा कि वो उस कार्य को करेगा ही नहीं और ये आलस्य को बढ़ाएगा, पिता और गुरु से मतभेद पैदा कर देगा। ये सब लक्षण होते हैं मित्रों। अगर सूर्य हमारी कुंडली में किसी भी प्रकार से, अगर आप वर्तमान में आपकी कुंडली नहीं है तब भी आप इन लक्षणों को जान करके अपने आप समझ सकते हो कि आपके लिए सूर्य अच्छे हैं या फिर सूर्य खराब चल रहे हैं। तो चलिए मित्रों थोड़ा आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं कि सूर्य जैसे आ रहे हैं सिंह राशि में तो ये लाभप्रद क्यों है। मित्रों आप एक बात बताइएगा, जब आप अपने घर में जाते हो, अगर घर आपके वातावरण के अनुकूल है और आप कहीं बाहर प्रदेश में हो और जब आप अपने घर के अंदर प्रवेश करते हो तो सबसे सेफ या सबसे ताकतवर या सबसे अपने आप को अच्छा आप, आप कब महसूस करते हो? जाहिर सी बात है कि व्यक्ति अपने घर पे जाने के बाद में सारे चाहे पूरे जगत में घूम ले पर घर आके एक बात कहता है तो भाई अपना घर ही सबसे बढ़िया है। तो कभी भी आप एक तो अपने घर का बुरा नहीं चाहोगे, बुरा नहीं करोगे, है ना, माता पिता का भी बुरा नहीं करोगे। तो ये चीज होती है। ऐसे ही ग्रहों का भी होता है मित्रों। ग्रह भी जब अपने घर में आते हैं ना, जब अपनी राशि में आते हैं, जो सिंह, जो सूर्य महाराज हैं, ये सिंह राशि के स्वामी हैं और सूर्य अब सिंह राशि पूरे एक साल बाद, पूरे एक वर्ष बाद प्रवेश कर रहा है। हर साल करता है, परंतु इस वर्ष में जब सिंह राशि पर आ रहे हैं तो आपके लिए खास इसलिए हो जाता है क्योंकि जो आपकी सिंह राशि है ना, ये बैठी है लाभ स्थान पर, एकादश भाव पे। मित्रों ये कुंडली का वो खाना होता है, वो भाव होता है जिसका नाम ही क्या रखा गया है, लाभ, प्रॉफिट। और प्रॉफिट में सूर्य का जाने का मतलब, लाभ में जाने का मतलब अब आप अच्छे तरह से समझ सकते हो। इसलिए ये जो गोचर है इसको बहुत हम अच्छा और शुभ जानेंगे।
अच्छा, सूर्यदेव यहां पर जब सिंह राशि पर आ ही रहे हैं तो सूर्य जिन जिन चीजों के कारक होते हैं ना, जैसे मैंने ऊपर आपको बताया, कई सारी चीजें मैंने बताई, इनमें से कुछ कुछ चीजें, सब तो मैं नहीं कहूंगा, क्यों क्यों कहूं, झूठ बोलने के लिए कोई यहां पर कोई ऐसा वक्तव्य नहीं देना है, क्योंकि आपकी कुंडली में किसी अलग ग्रह की दशा चल रही हो सकती है, हो सकता है सूर्य दशा में ना हो, हो सके कोई और ग्रह हो, पर अगर कुंडली में सूर्य अगर उत्तम है, सूर्य की दशा चल रही है, या फिर किसी अन्य ग्रह की भी दशा चल रही है परंतु सूर्य की स्थिति कुंडली के अंदर अच्छा है, तो ये निश्चित तौर पर ये आपको गोचर में लाभ कुछ ना कुछ देकर के जरूर जाएगा। तो सूर्य जब पॉजिटिव होते हैं, यानी कि जब सिंह राशि में आते हैं, तो दूसरी इंपॉर्टेंट बात, ये सिंह राशि है मूल त्रिकोण राशि। सूर्य अपनी मूल त्रिकोण या कोई भी ग्रह जब अपनी मूल त्रिकोण राशि में आ जाता है तो उस ग्रह को हम शुभ मानते हैं कि अब ये ग्रह अच्छा हो गया, भले ही वो ग्रह खराब होगा परंतु उस समय वो अच्छा फल देने के लिए बाध्य हो जाएगा। तो यहां पर सूर्य से संबंधित कुछ लाभ हमें जरूर मिलते हैं, जैसे कि जो लोग आईएएस, पीसीएस यानी प्रशासनिक सेवाओं के लिए तैयारी कर रहे हैं बच्चे, उन लोगों को निश्चित तौर पर सफलता मिलती है। किसी बड़े एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, इनसे अलग भी किसी बैंकिंग सेक्टर में अधिकारी पद के लिए, मुख्य रूप से अधिकारी बनने के लिए एक आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो यहां पर आपको सफलता मिलने के प्रबल योग बन जाते हैं। नेतृत्व क्षमता भी अच्छी होती है। लोग जैसे अपने छोटे-छोटे कामों को मैनेज नहीं कर पाते, चार पांच लोगों से काम नहीं कर पाते, उनसे काम लेना हो तो उनसे प्रॉफिट लेना, उल्टा वे ही हमारा प्रॉफिट लेकर के भाग जाते हैं और लास्ट में क्या मिलता है, कुछ भी नहीं। ये ऐसी स्थिति देखते हैं। परंतु जब सूर्य अच्छे हो रहे हैं तो आपकी नेतृत्व क्षमता, कॉन्फिडेंस लेवल, लोगों से काम कराना, लोगों से अपना सामान बेचना, अपना कार्य सिद्ध करा लेना, अपनी नौकरी के जितने भी आपके ए, कोई भी बचे हुए टास्क हैं उनको कंप्लीट कर लेना, ये सब सूर्यदेव यहाँ पूरे करवा देते हैं। राजनीतिक क्षेत्र के लिए ये सूर्य की स्थिति सबसे ज्यादा लाभप्रद है। और मित्रों मैं आगे भी बताऊंगा, राजनीति से इसका सूर्य का बहुत ज्यादा कनेक्शन होता है, क्योंकि सूर्यदेव आपको पब्लिक से जोड़ते हैं, पब्लिक सर्विसेज से जोड़ते हैं। इसलिए जितनी भी हमारी राजसिक सेवाएं होती हैं, गवर्नमेंट जॉब होती हैं, ये टोटली ही हमारी पब्लिक से जुड़ी हुई होती है। इसमें सारा ही कार्य आप पब्लिक का करते हो। ऐसे में यहाँ पर राजनैतिक क्षेत्रों में प्रबल लाभ है, सांसद, विधायक पद, मंत्री पद मिलने के प्रबल योग बन रहे हैं। सैन्य सुरक्षा की बात कहें, डिफेंस की बात कहें, तो जो बच्चे हमारे डिफेंस में जाना चाह रहे हैं, सैन्य सुरक्षा में जाना चाह रहे हैं, अगर आपकी एज है तो मैं तो ये कहूंगा कि भैया एक बार ट्राई करिए। ट्राई करने में कुछ नहीं जाता, ग्रह योग बनाता है। योग में हम कभी-कभी हम तुक्के से भी कोई कार्य कर देते हैं और अगर समय हमारे फेवर में हो रहा है तो भैया वो तुक्का भी लग जाता है, ये बात हकीकत है। और ऐसे कई बच्चे हैं, कई लोग ऐसे हैं जिनके काम इस प्रकार से हुए हैं, वे कहते हैं कि भैया हमें कुछ भी नहीं आता था फिर भी हो गया, ऊपर वाले का कर्म था, अब अच्छी खासी नौकरी पर है। सूर्यदेव की कृपा से स्वास्थ्य खराब है तो स्वास्थ्य में सुधार होगा, आप अगर डॉक्टरी में जाना चाहते हैं, सर्जन बनना चाहते हैं, चिकित्सा विशेषज्ञ बनना चाहते हैं, या फिर मेडिकल से जुड़ी हुई किसी भी लाइन में जाना चाहते हैं, तो भैया ये सूर्य का गोचर बेहद लाभप्रद है। और साथ ही विज्ञापन की बात कहो, मीडिया की बात कहो, इंटरनेट से जुड़ा हुआ किसी भी प्रकार का कार्य हो, तो यहाँ सूर्य आपके लिए लाभप्रद है। यहाँ उद्योग व्यापार के लिए मुख्य मैं कहूंगा कि सबसे ज्यादा लाभप्रद है सूर्य का यह गोचर। आपको व्यापार में लाभ कराएगा। और अगर आप अलग-अलग भाषाओं का प्रयोग करते हैं, आपकी जॉब किसी हवाई अड्डे से संबंधित है, हवाई जहाज से संबंधित है, टूर ट्रैवलिंग से संबंधित है, आपकी जॉब बैंक से, बैंक सेक्टर से संबंधित है, या फिर आप वैज्ञानिक से संबंधित, आप रिसर्च के फील्ड में हैं, या फिर आप एक डॉक्टर, जैसे मैंने वैद्य मैंने बताया, इलेक्ट्रॉनिक किसी भी प्रकार की टेक्नोलॉजी से संबंधित आप कार्य करते हैं, एमएनसी कंपनी में काम करते हैं, या फिर फोटोग्राफी करते हैं, तो यहां पर आपके लिए ये पूरी तरह से सूर्य का गोचर बहुत ज्यादा बेनिफिट बेनिफिशियल है आपके लिए हर प्रकार से। अब आगे थोड़ा बढ़ते हैं और जानते हैं वर्तमान में कि जब सूर्यदेव कैसे हम पहचानेंगे, ऐसे कोई लोग तो बताओ। जब कई लोगों का कहना होता है कि जिनको देख के हम समझ आए कि हाँ इन लोगों का सूर्य अच्छा है, तो मित्रों महा, महान विभूतियों के नाम सुनिएगा। सूर्य के अच्छे होने का मतलब केवल ये नहीं कि आपको नौकरी मिलेगा, पैसा मिलेगा, आप सब कुछ मिल गया। सूर्य अच्छे होने का मतलब है सूर्य ग्रहों में है राजा, और राजा का मतलब होता है जो एक अपनी गद्दी पर उसे शासन करता है, पूरे राज्य को चलाता है। और वो केवल ये नहीं, राजा ऐसे राजा को कोई नहीं जानता जो एक बार आया, एक दो साल पांच साल रहा और चला गया, ऐसे राजा को नहीं। राजा का शासन लंबा होना चाहिए। राजा पूरे जीवन काल में अपने शासनाधीन, अपने पूरे राज्य को शासनाधीन होना चाहिए और उसकी ख्याति बहुत अच्छी होनी चाहिए, उसके राजकाल में उसकी प्रजा खूब अच्छी होनी चाहिए, जैसे राम राज्य जिसकी हम कल्पना कर रहे हैं, बहुत जल्दी वो कार्य भी जल्दी सिद्ध होगा। तो मित्रों ऐसे में ये यहाँ कुछ ऐसे लोग हैं जिन्हें देखते ही आप समझ जाएं कि भैया इनके तो सूर्यदेव, जिनमें से सबसे पहले हमारे भारत के प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी, इसी के अलावा अमिताभ बच्चन जी, इसी के अलावा लता मंगेशकर जी, रतन टाटा जी और धीरूभाई अंबानी, सचिन तेंदुलकर, ये वे विभूतियां हैं जिन्होंने एक पद की गरिमा को बनाए रखा, बहुत लंबे समय तक उस पर आसीन रहे और आज भी लोगों में इनके प्रति मान सम्मान आदर की भावना उत्पन्न है। पर वहीं कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनके सूर्य खराब है, इनके बारे में भी थोड़ा जान लीजिए आप। सूर्य खराब होता है तो ऐसी पदवियां बन जाती हैं, श्रीमती सोनिया गांधी जी और लक्ष्मी मित्तल जी, अरविंद केजरीवाल जी, और भी बहुत सारे नाम हैं, पर मैं कोई चीज कहूंगा तो पार्टी से संबंधित चीजें नहीं हो रही, यहाँ पे ज्योतिष से संबंधित वार्तालाप हो रही है। तो ये पर्सनैलिटी ऐसी है जिनके सूर्य खराब होने से वर्तमान में इनके साथ में बड़ी दिक्कतें आई हैं। ऐसी दिक्कतें जो आप समझ सकते हैं। आगे चलते हैं और बात करते हैं सूर्य का सिंह राशि में प्रवेश सबसे ज्यादा क्या लाभ देता है। जब जब सिंह राशि में सूर्य होता है तो जैसे मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया, नेतृत्व क्षमता अच्छी करेगा, कॉन्फिडेंस लेवल को बूस्ट करेगा, आत्मविश्वास, आत्मसम्मान। जैसे कई बार नौकरी से कुछ भी लालछन लगा करके, झूठी बात लगा करके निकाल दिया जाता है और उसके बाद में हमें दिक्कत होती है, हम अपने आप को गलानी से महसूस करते हैं कि भैया हम, परंतु ये कॉन्फिडेंस हमें अपने ही अंदर से पैदा होता है जब हम अपने आप को बूस्ट करते हैं, अपने आप को कहते हैं, समझाते हैं। तो यहाँ सूर्यदेव आपको खुद से कॉन्फिडेंस बूस्टअप करने के लिए कह रहे हैं। यहाँ पर आपको आरोग्यता, स्वास्थ्य की, प्रसिद्धि की, मान सम्मान की और किसी भी काम में अगर आप हो तो उस काम की महत्ता को समझते हुए, कई बार हम होता है ना किसी काम को कर रहे हैं और हमें वो काम क्या है ये अच्छा नहीं लगता। पैतृक काम को जानबूझ करके कई लोग ऐसे होते हैं, हमारे पिता ने, बड़े बुजुर्गों ने उसी काम से करोड़ों कमाए, अब हमें वही काम कर रहे हैं तो हमें अच्छा नहीं लग रहा, हमें नहीं करना है काम, हमें तो दूसरों की नौकरी करनी है, दूसरा का वो कार्य करना है। बहुत लंबा समय लगता है मित्रों इस चीज को समझने में, हम किस चीज में परफेक्ट हैं, बहुत ज्यादा लंबा समय लगता है। और जब हम समझते हैं उस समय हम क्या करते हैं फिर, भैया ये काम मैं बहुत पहले कर लेता तो अब तक तो मैं पता नहीं क्या कर देता। तो ऐसा ही होता है, कोई भी काम है उस काम की गरिमा होती है, उसका एक सम्मान होता है, उसको सम्मान को समझ करके हमें उस काम को करना चाहिए, तभी हमें वो काम भी सम्मान देता है। अगर काम को सम्मान की दृष्टि ना देखते हुए हम उसको करें तो भैया जाहिर सी बात है वो काम भी आपका सम्मान नहीं करेगा। तो जो प्रोफेशन आपको पैसा देता है, आपको आजीविका देता है, उसके प्रति मान सम्मान करो, यही सूर्य का कहना है और यही उत्तरदायित्व है। यहाँ सूर्य सिंह राशि में आने से लाभ में आ रहा है, अभी आगे भी आपको चर्चा करूंगा। तो लाभ में सूर्य का गोचर धनवान बनाता है, थोड़ा उदार स्वभाव भी करा देता है, कोई मित्र के सहयोग से भी आपका कोई कार्य बन सकता है। एकादश भाव मुख्य रूप से बड़े लोगों का होता है, बड़े भाई, बड़ा सपोर्ट, बड़े अधिकारी, बड़े गुरुजन, बड़े सम्मानित लोग ऐसे जीवन के अंदर आना प्रारंभ कर देते हैं। यानी जिंदगी एक नया मोड़ ले सकती है, जिंदगी में किसी ऐसे व्यक्ति की दस्तक हो सकती है जो आपको कोई नया संपर्क, नया स्थान प्रदान करा दे। हाँ, संपर्क जरूर बढ़ रहा है, कनेक्शंस बढ़ रहे हैं आपके। सूर्य का ये गोचर आपके कनेक्शंस को मजबूत करा रहा है, पहले से अच्छा करा रहा है, परंतु साथ ही साथ आपके पिता के जीवन में भी उतार चढ़ाव जो चल रहे हैं उनको भी सूर्य का ये गोचर काफी हद तक कम करेगा। सूर्य के इस गोचर से पिता के स्वास्थ्य में जो दिक्कतें अचानक से आई हैं उनको ठीक करेगा। सूर्य और शनि की कहीं ना कहीं परस्पर प्रतियुति बनी हुई है, परंतु घबराने की, चिंता करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। इस समय सूर्य ही सूर्य रहेंगे। ये एक महीने का अंतराल रहेगा मित्रों, मैं आपको साफ साफ बता दूं, 16 अगस्त से लेकर के और 16 सितंबर तक, 16-17 सितंबर तक आप मान करके चल सकते हैं। परंतु ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि जब सूर्य सिंह राशि में आते हैं तो जो काम हम करते हैं, शुरू करते हैं ना, तो कह, कहा जाता है कि वो काम दीर्घ काल तक चलता है। यानी किसी नए व्यवसाय की स्थापना करी तो लंबा चलेगा, बढ़िया चलेगा, खूब धनार्जन करेगा। किसी नए जॉब की प्राप्ति हुई तो उसमें भी आपको जॉब छूटने वाली नहीं है, लंबे समय तक मिलेगी। कोई नया काम आप कर रहे हो, कोई पढ़ाई कर रहे हो, किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सफलता बहुत जल्दी आपको मिल जाएगी। तो यानी कि सूर्य सिंह राशि के टाइम पीरियड में जो हम काम एक्शन करते हैं, जो एक्शन लेते हैं, वो हमें लंबे समय तक लाभ प्रदान कराते हैं। ध्यान देने वाली सबसे महत्वपूर्ण बात, सूर्य अब आ चुके हैं एकादश भाव में। अब मुख्य फल सुनिएगा, ग्यारहवें घर के अंदर सूर्य का फल क्या होता है मित्रों, कि एकादश स्थान, जैसे कि मैंने कहा लाभ का तो है ही है, परंतु इसके अलावा इच्छा पूर्ति का भी ये स्थान है। इच्छा पूर्ति ये वो भाव होता है कि आपकी इच्छा संतान की प्राप्ति भी हो सकती है। बहुत सारी महिलाएं ऐसी हैं जिनकी पति के साथ नहीं बन रही, जिनके पुत्र संतान उत्पन्न नहीं हो पा रही। कई सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनकी विद्यार्थी की विद्या प्राप्ति नहीं हो पा रही। अब किस किस का कहें, अब कई ऐसे हैं जिनका विवाह नहीं हो पा रहा, कई ऐसे हैं जिनका प्रमोशन रुका हुआ है, कई ऐसे हैं जिनकी नौकरी छूट गई है, अब दूसरी नौकरी की प्राप्ति है। कई हमारे ऐसे जातक तुला राशि के जो विदेश में रह रहे हैं, उनकी विदेश में ही नौकरी छूट गई। कारण कुछ भी बना, विदेश में नौकरी छूट गई, विदेश में जाकर के अब ऐसे माहौल बना हुआ है कि वहां से यहाँ भी नहीं आ सकते, यहाँ पर आएंगे किस मुंह को लेकर के आएंगे और वहीं कोई कार्य सिद्ध हो जाए, ये मन में बना हुआ है। तो ऐसे तुला राशि के तमाम जातकों को मैं कहना चाहता हूं, धैर्य रखिए, कॉन्फिडेंस को डाउन मत होने दीजिए, अपने काम की महत्ता को समझिए, आपने अब तक जो सीखा है उसकी महत्ता को समझते हुए उस पर विशेष फोकस रखिए। अगर आपका आज मन कर रहा है कि मैं सब कुछ जो मैंने किया उसको छोड़ किसी नई चीज की शुरुआत कर लूं, तो भैया याद रखिएगा उसमें भी मेहनत करनी पड़ेगी, उसको भी दोबारा से सीखना पड़ेगा, तभी जाकर के उसमें आगे कंटिन्यू बनोगे। और अभी जिसमें मेहनत कर रखी है, जिसको पढ़ रखा है, उसमें आगे बढ़ना आपके लिए आसान है, फिर भी आसान है, तो उसकी गरिमा को, महत्ता को समझिए, उसमें फिर भी आप आगे बढ़ सकते हो। कई तुला राशि के जातक ऐसे होंगे जिनको ये बातें बिल्कुल ऐसी लग रही हो कि मेरे ऊपर ही क्यों कही जा रही है, तो ये वास्तविकता आप कमेंट करते रहिएगा, ये आप चीजें महसूस करते हैं या नहीं करते। तुला राशि के जातकों एकादश स्थान होता है लाभ का, इच्छा पूर्ति का, आप समझ गए होंगे, ये आपकी इच्छाओं को पूर्ण कराता है और इसके मालिक ही स्वयं सूर्य देव है। सबसे बड़ी बात, सूर्य बुध के साथ बुध आदित्य योग बना करके आपके सोलह तारीख के बाद यहां पर संचरण कर रहे हैं, बहुत जबरदस्त है। एकादश स्थान मित्रों धन प्राप्ति का भी होता है, लाभ का होता है, इनकम सोर्सेस का होता है। तो यहाँ धन प्राप्ति के योग बनना है, पैसा कहीं ना कहीं किसी ना किसी रास्ते से आ रहा है, अटका हुआ धन तो मिलेगा, साथ ही कहीं से ऐसा धन प्राप्त हो जाएगा आप सोचोगे कि मैंने यहाँ से तो सोचा ही नहीं था कि यहाँ से मुझे धन इस प्रकार से प्राप्त होगा। साथ ही देखा जा रहा है कि स्त्री की प्राप्ति, स्त्री प्राप्ति का तात्पर्य है कि जिन लोगों की शादी नहीं हुई उन लोगों का विवाह योग में जो दिक्कत आ रही है उसको भी कम करेंगे, परंतु कुंडली दिखवाने की आवश्यकता फिर भी पड़ती है। क्यों? क्योंकि कई बार कोई ऐसा ग्रह दोष बनता है, कोई सप्तम ऐसे क्रूर ग्रह होता है कि वो विवाह में डिले करा देते हैं, हमें पता नहीं लगता और ना ही हमें यह पता लगता कि उसका क्या उपाय करना है। तो आप बैठे रह जाते हो, ग्रह योग बनता है, चला जाता है, फिर आप कहते हो हमारा विवाह नहीं हुआ, तो भैया उसके लिए कुंडली विश्लेषण करवाना। परंतु यहाँ आपके इस समय अगर कोई योग जिसकी बात कहें, कोई बात चल सकती है, किसी से बात फाइनल हो सकती है, अगर कोई लंबे टाइम से आपकी किसी पार्टनर से मुख्य रूप से लव रिलेशन को लेकर के हम बात कहें, उसमें कुछ बात आपकी अच्छी होती हुई नजर आ रही है और साथ ही विवाह योग भी प्रबल हो रहा है। सूर्य का ये गोचर आपको स्त्री पक्ष से मुख्य लाभ करा रहा है, याद रखिएगा। यहाँ पर किसी भी प्रकार की कन्या स्त्री की बात आप मान के कुछ कार्य करते हो तो निश्चित आपको लाभ होगा। कन्याओं की बात सलाह विशेष रूप से माने और उनको प्रसन्न करने का काम करें। किसी भी शुक्रवार को किसी छोटी कन्या के पैर छू करके और उसका आशीर्वाद लें, आपके लिए बेहद कल्याणकारी रहेगा। और साथ ही मैं आपको बताऊं, जिन संतानहीनों को संतान की प्राप्ति में दिक्कत हो रही है, सूर्य तो देखिए बहुत प्रबल योग बना रहा है, बहुत ज्यादा इनसे अपेक्षाएं हैं कि ये आपको संतान प्राप्ति का आशीर्वाद दे। और साथ ही वाहन की प्राप्ति, नौकरी की प्राप्ति, आपके किसी भी प्रकार में घर में कोई सामग्री की आपको आवश्यकता है उसकी प्राप्ति के प्रबल योग यहाँ पर बना रहे हैं। सूर्य आपको विद्वान बनाते हैं, सूर्य नॉलेज बहुत अच्छी करवाते हैं। और एकादश स्थान में कई सारे काम, कई सारे व्यक्ति आपको छोड़ करके चले भी गए, कई लोगों ने आपका साथ छोड़ भी दिया, परंतु ये दुनिया है, ये ऐसे ही कार्य करती है। लोग जाते हैं और फिर नए तरीके से लोग आते हैं, तो आपके जीवन में लोगों का आगमन भी हो रहा है। जो चला गया उस पर ध्यान देने की अपेक्षा के आगे बढ़ो और लोग जो आपके जीवन में आ रहे, जो काम आपके जीवन में आ रहा है उस पर ध्यान रखो। तो जो चला गया वो जीवन में दोबारा आएगा नहीं आएगा इसकी कोई गारंटी नहीं, पर जो आ रहा है उसको आप रोक सकते हो, उसको आप पुरानी गलतियां जो करी हैं उसको ना दोहरा करके आप उसका वेलकम कर सकते हो। इस पर ध्यान रखिएगा। और प्रत्येक कार्य में सफलता के प्रबल योग सूर्यदेव यहाँ पर बना रहे हैं। एकादश स्थान मित्रों लाभ का है, मैंने फिर कहा आपकी लोगों के साथ उठ बैठ का है, मिलने जुलने का है, यानी कि आप लोगों से मिल रहे हो जुल रहे हो, सोशल गैदरिंग आपकी हो रही है और उससे आपकी धन प्राप्ति के योग बन रहे हैं। सबसे बड़ी बात क्या है मित्रों कि एकादश स्थान पर जो सूर्य देव का एक योग बन रहा है ना, सूर्यदेव आपके लिए लाभेश हैं और ये बुध के साथ में बने हुए हैं। बुध जो आपके भाग्य के मालिक हैं, भाग्य का और आपके लाभ का जो संयोग है ना, इसको सबसे ज्यादा बोला जाता है कि इस समय भाग्य भी आपका साथ देगा आपका लाभ कराने के लिए, आपका प्रॉफिट कराने के लिए और आपका आत्मसम्मान बूस्ट करने के लिए। एक और चीज हो, अगर सूर्य बुध एक साथ हो तो व्यक्ति की बुद्धि बहुत अच्छा काम करती है धन कमाने के लिए, आपके आइडियाज बहुत अच्छे आएंगे, पढ़ाई लिखाई बहुत बढ़िया करवाएं क्योंकि इसकी दृष्टि भी पंचम पर है। संतान, शिक्षा, विद्या का लाभ कराएंगे। पंचम भाव पर यहाँ पर प्रेम संबंधित मामलों में भी सफलता प्रदान करा रहे हैं। परंतु सूर्य और बुध का एक साथ योग बैठना ये आपकी बुद्धि को यहाँ व्यापार की तरफ रुचि मोड़ सकता है। आप डेली इनकम की तरफ, नौकरी से बहुत समय से परेशान होकर के व्यापार को लेकर के कुछ काम कर लें, अपने व्यापार में अगर पहले से हैं तो व्यापार में कुछ परिवर्तन करना चाहते हैं, कुछ मजा नहीं आ रहा, आमदनी के एक से अधिक संसाधन जरूर बनने के योग बनना है। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि ये बहुत जबरदस्त है। केवल एक चीज पर, सैलरी पर डिपेंड हुए व्यक्ति जो बहुत ज्यादा परेशान है कई सारी चीजों को लेकर के, वो दूसरी तरफ उनका दिमाग जा रहा है, तो भाग्य भी इस समय साथ दे रहा है, तो भैया ट्राई कर सकते हो, मैं बिल्कुल इस चीज में आपके फेवर में हूं, यहाँ वास्तविकता में आपको लाभ होगा। अगर शेयर स्टॉक मार्केट की बात करें तो उन चीजों के लिए यहाँ पर सूर्य हर वैसे तो आपके लिए हर प्रकार से प्रॉफिटेबल हैं, परंतु उसके लिए और भी ग्रहों को देखा जाता है। तो केवल सूर्य के बेस पर हम ये नहीं कह सकते कि आप कहीं पैसा इस प्रकार से लगा दो, इसीलिए थोड़ा सा उसके लिए कुंडली विश्लेषण करवाइएगा। अच्छा, सूर्य अच्छा है, बढ़िया है, परंतु सूर्य से मान लीजिए कई लोगों की कुंडली में सूर्य खराब है, उस स्थिति में आप इस गोचर में, क्योंकि गोचर बहुत अच्छा बन रहा है, लाभ लेने के लिए क्या उपाय कर सकते हो? आपको करना है केवल सूर्य नमस्कार, आपको प्रतिदिन सूर्य महाराज को अर्घ्य देना है, सूर्य के मंत्रों का जाप करना है, आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करना है, भगवान विष्णु की आराधना कर सकते हो, बहुत अच्छा रहेगा। और साथ ही आप अपनी कुंडली दिखवा करके माणिक्य या रूबी धारण कर सकते हो और एक मुखी रुद्राक्ष। अगर आप कॉन्फिडेंस बिल्कुल खत्म हो गया है, नौकरी में जाते हो वहां पे सामने वाला, तो थोड़ी पूजा पाठ करवा करके, और अब तो श्रावण मास चल रहा है, श्रावण मास में आप भगवान शिव का रुद्राभिषेक करवाओ, एक मुखी रुद्राक्ष सिद्ध करके धारण करो, बेहद चमत्कारी लाभ होगा। अब सूर्य तो हो गया, अब सूर्य कई बार हम अच्छे योग बनते भी हैं, परंतु अपने ही द्वारा कुछ ऐसी गलतियां कर देते हैं कि वो ग्रह योग खराब हो जाता है। जैसे कि अहंकार करना, कोई भी एक चीज है उसे सब लोगों को दिखाते फिर रहे हैं, मतलब दिखावा कर रहे हैं। दूसरा, हम कहीं ना कहीं गुस्सा क्रोध किसी का किसी के ऊपर निकाल रहे हैं। कई बार लालच में हम किसी से पैसे ले लेते हैं और उसको या तो टाइम पे काम नहीं डिलीवर करते, या फिर काम डिलीवर करते भी हैं तो मान लीजिए बचत तो सभी लोग करते हैं, परंतु दस रुपए का काम में आपने उसको बस एक रुपया ही खर्च किया और नौ रुपए अपने पास में रखे, यानी कि उसको जो देना था ना वो चीज नहीं दे पाई, उसको सेटिस्फाई आप नहीं कर पाए, तो वहां भी सूर्य खराब हो जाते हैं। और कई बार नकारात्मक नेगेटिव सोचना, हर समय नेगेटिव सोच व्यक्ति को, या हर समय एकांत में रहने की सोच, ये भी व्यक्ति को बहुत ज्यादा परेशान कर देती है। तो मित्रों, आशा करता हूं जो जानकारी हमने आपको दी है समझ में आई होगी, आप थोड़ा पॉजिटिव आपने महसूस किया होगा। वास्तविकता में सूर्य का गोचर आपके लिए पॉजिटिविटी लेकर आ रहा है और मैं आपको बार बार ही हर, अपनी हर वीडियो के अंदर बताता हूँ भैया पॉजिटिव रहो। जीवन में तनाव संघर्ष हर व्यक्ति के आता है, ऐसा कोई नहीं कि ये संघर्ष ऐसे ही खत्म हो जाएगा या ऐसे ही, ये जीवन का नाम ही दूसरा संघर्ष है। बस अपने इष्ट पर श्रद्धा विश्वास करके और ग्रह ग्रहों के अकॉर्डिंग थोड़ा काम करो, थोड़ा बदलाव करो और ग्रहों से संबंधित उपाय करो, सब कुछ उत्तम होगा, सब कुछ अच्छा होगा। मां श्री विद्या की आप सभी के ऊपर कृपा बनी रहे। अगर आप मुझसे अपनी पर्सनल कोई भी कुंडली विश्लेषण करवाना चाहते हो तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हो। पेड अपॉइंटमेंट होता है, तो इसलिए लोग व्हाट्सएप पर ही मैसेज करें, कॉल करने से बचे, थोड़ा समय का अभाव रहता है इसके कारण से। और साथ ही अगर आप अपनी कुंडली के आधार पर कोई ग्रह दोष है उसका कोई ग्रह शांति करवाना चाहते हो तो विशेष विधि विधान से हमारे यहाँ पूजा पाठ संपन्न की जाती है, उसके लिए भी आप हमसे संपर्क कर सकते हो। चलिए मित्रों, स्वस्थ रहिएगा, मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री विद्याय नमः।